दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं late payment charges के एक काला सच के बारे में। और दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन जो मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, ना तो ये इन्फॉर्मेशन कोई भी यूट्यूबर आपको बताएगा और ना ही कोई बैंक या फिर एनबीएफसी बताएगा। लेकिन दोस्तों, जो इसका इम्पैक्ट होता है वो बहुत बड़ा होता है और इसका इम्पैक्ट जब आपको पता चलता है तब आपके पास करने के लिए कुछ नहीं रहता। आपका CIBIL Score तेज़ी से डाउन कर देता है ये सिर्फ Late Payment Charges. अब सवाल ये आता है कि Late Payment Charges किस तरीके से आपको सिबिल को डाउन करता है, ये जानना आपके लिए क्यों ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों ये अगर आप नहीं जानोगे तो फ्यूचर में हो सकता है आपके साथ भी ये दिक्कत का सामना करना पड़े। क्योंकि दोस्तों मेरे कैरियर में ऐसे बहुत सारे कस्टमर का मैंने कंप्लेन हैंडल किया है जिसका सिर्फ एक ही इशू था कि उनका CIBIL Score साढ़े सात सौ से साढ़े पाँच सौ, छः सौ आ चुका है। उसका रीज़न है कि उनका हर महीने पेमेंट जो है लेट दिखा रहा था सिबिल में, जबकि उन्होंने उतना दिन लेट किया ही नहीं है। एक पेमेंट एक से दो दिन लेट किया, लेकिन सिबिल में रिपोर्ट हुआ तीस दिन बाद, चालीस दिन बाद उन्होंने लेट पेमेंट किया है, जिसके चलते उनका CIBIL Score डाउन हो गया। सो दोस्तों, ऐसा होता क्यों है ये जानना जरूरी है अगर आपने भी कहीं से भी लोन या फिर क्रेडिट कार्ड लिया है। सो दोस्तों, मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर को जरूर प्रेस करिएगा। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश करता हूं कि ये Late Payment Charges किस तरीके से काम करता है। एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए आपने कोई एक, अ, बैंक से एक मोबाइल फाइनेंस किया है जिसका मंथली ईएमआई होता है पंद्रह सौ रुपये। दोस्तों, जैसे हम सभी को पता होता है कि ईएमआई के अंदर दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो होता है आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग और एक होता है इंटरेस्ट चार्जेस। तो यहाँ पे मान के चलिए कि आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग है तेरह सौ रुपये और इंटरेस्ट है आपका दो सौ रुपये, तो कुल मिला के पंद्रह सौ रुपये का आपका ईएमआई है। और कोई एक महीने में आपने लेट जो है कर दिया ईएमआई भरने में, मान के चलिए दो दिन आपने लेट कर दिया, जिसके चलते वो वाला बैंक ने आपको पाँच सौ रुपये का Late Payment Charges ऐड कर दिया है। सो अभी आपका टोटल आउटस्टैंडिंग हो गया पंद्रह सौ प्लस पाँच सौ, दो हज़ार रुपये। दूसरे दिन जो है आपने पूरा जो है पेमेंट कर दिया पंद्रह सौ रुपये का, जो आपका, आ, टोटल ईएमआई था वो आपने पे कर दिया, आपने Late Payment Charges पे नहीं किया। और आपको लगता है कि चलो Late Payment Charges मैं अगले महीने कर दूंगा, आपके पास कॉल भी है लेकिन आपने बोला कि अगले महीने मैं कर दूंगा, लेकिन आपने पेमेंट जो है तीन दिन के अंदर ही कर दिया। दोस्तों होता यह है, जब भी आप दो तीन महीने बाद अपना CIBIL Score चेक करते हो तो वहां पे दिखता है कि वो वाला महीने का पेमेंट आपको चालीस दिन बाद पेमेंट हुआ, मतलब लेट पेमेंट रिपोर्ट हुआ है उस बैंक के द्वारा, लेकिन आपने तो तीन दिन बाद पेमेंट किए थे, लेकिन चालीस दिन बाद ऐसा क्यों दिखा रहा है? इसके लिए सबसे पहले आपको चार्जिंग पैटर्न समझना जरूरी है। और ये चार्जिंग पैटर्न जो होता है ये बैंक का इंटरनल पॉलिसी होता है, ये इन्फॉर्मेशन बैंक वाले एनबीएफसी वाले आपको कभी नहीं बताता है। सो आप पहले जान लीजिए चार्जिंग पैटर्न किस तरीके से काम करता है। जैसे मैंने पहली एग्जांपल दिया था कि आपका टोटल दो हज़ार रुपये का पेमेंट था, जिसके अंदर तेरह सौ रुपये आपका प्रिंसिपल अमाउंट था, दो सौ रुपये इंटरेस्ट था, पाँच सौ रुपये late payment charges है। जब भी आप कोई पेमेंट करते हो आपका टोटल आउटस्टैंडिंग के अंदर, तो सबसे पहले सिस्टम जिसको कैप्चर करता है वो होता है late payment charges को। मतलब आपने जैसे ही पंद्रह सौ रुपये भरा, पाँच सौ रुपये late payment charges का साथ एडजस्ट हो गया, तो बचा कितना? बचा आपको डेढ़ हज़ार रुपये, जो कि आपका ई एम आई अमाउंट था, जिसके अंदर प्रिंसिपल था और प्लस दो सौ रुपये इंटरेस्ट था। अब ये जो हज़ार रुपये बचता है वो हज़ार रुपये नेक्स्ट जो एडजस्टमेंट होगा वो होगा इंटरेस्ट अमाउंट के साथ। सो यहाँ पे आपका इंटरेस्ट अमाउंट कितना था? दो सौ रुपये। सो दो सौ रुपये अगेन कट गया आपका हज़ार रुपये से, सो बचा आठ सौ रुपये। सो फाइनली जो आठ सौ रुपये बचा वो लास्ट में दोस्तों एडजस्ट होगा प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग के साथ। सो यहाँ पे आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग कितना था? तेरह सौ रुपये। सो तेरह सौ में से ये आठ सौ एडजस्ट होने के बाद प्रिंसिपल आपको दिखाएगा पाँच सौ रुपये आपका आउटस्टैंडिंग है। अब आपको तो दिमाग में चल रहा है कि मैंने अपना ईएमआई तो पे कर दिया, खाली late payment charges payment नहीं किया, लेकिन सिस्टम इसको क्या करेगा, सिस्टम कंसीडर करेगा कि आपका प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग बाकी है। और अगर मैं आपको बता देना चाहूँगा, प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग अगर एक रुपया भी कम पेमेंट आया तो उसको नॉन पेमेंट कंसीडर किया जाता है एज पर बैंक। यहाँ पे आपका पाँच सौ रुपये प्रिंसिपल आउटस्टैंडिंग कम पेमेंट आया, पार्शियल पेमेंट हुआ, जिसके चलते सिस्टम उसको कंसीडर करेगा कि पूरा पेमेंट नहीं हुआ, मतलब कस्टमर ने पेमेंट नहीं किया। और अगले महीने जब आप पूरा पेमेंट करोगे दो हज़ार रुपये, तो जाके आपको नेक्स्ट महीने जो पाँच सौ रुपये आपने एक्स्ट्रा पेमेंट किया पिछले महीने का late payment charges, वो तब जाकर प्रिंसिपल के साथ एडजस्ट होगा, तब जाके बैंक मानेगा कि हाँ तीस दिन बाद पेमेंट हुआ है ये पिछला मंथ का, और वही इंफॉर्मेशन जो है सिबिल रिपोर्ट में रिपोर्ट करेगा बैंक। सो इस तरीके से दोस्तों चार्जिंग पैटर्न काम करते हैं, मतलब प्रायोरिटी होता है सबसे पहले late payment charges की, उसके बाद इंटरेस्ट, लास्ट में एडजस्ट होता है principal amount. So as a borrower, as a customer ये चीज़ पता ही नहीं होता क्योंकि ये इंटरनल इन्फॉर्मेशन होता है, लेकिन इसका खामियाजा क्या होता है, इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है कस्टमर को। ये इशू आप जब भी हाईलाइट करोगे तो बैंक वाले सॉरी बोल के छोड़ देगा, आपका सिबिल जो है ख़राब हो चुका होगा और आप उसको ठीक भी नहीं कर सकते, क्योंकि सिविल में दो से तीन साल तक का पुराना डेटा पुल होता है, तो उसके चलते नेक्स्ट तीन साल तक आपका CIBIL Score जो है बहुत जो है डाउन हो जाएगा। सो एक बहुत वाइटल इशू है, इसलिए आपको नॉलेजेबल होना जरूरी है। और मैं और दोस्तों इस चैनल के माध्यम से मैं यही कोशिश करता हूं कि आप जो भी मेरा वीडियो देखो, आपका जो भी आप समय आप लगाते हो मेरा वीडियो देखने में, एटलीस्ट कम से कम आपको कुछ तो इन्फॉर्मेशन मिले जिससे आप भी लगे कि हाँ जो मैंने पाँच मिनट इन्वेस्ट किया या छः मिनट इन्वेस्ट किया वो मेरा काम में आया। सो I hope दोस्तों इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। सो हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।